जाना मेरी जाने मन, बचपन का प्यार मेरा भूल नहीं जाना रे। ऐसा मेरा प्यार है, प्यार तुझे किया है, बचपन का प्यार मेरा भूल नहीं जाना रे। ऐसे गाने तो बहुत लोग देखते हैं, लेकिन पढ़ाई वाले वीडियो बहुत कम लोग देखते हैं। तो हमने सोचा थोड़ा गाना गा करके आप लोग को सुना देते हैं बच्चों। तो देखिए आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम करने वाले हैं बहुत ही मज़ेदार सवाल, कक्षा दसवीं की गणित का अध्याय तीन चैप्टर थ्री, जिसका नाम है दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म। इस चैप्टर का आज हम करेंगे प्रश्न एग्जाम्पल नंबर उन्नीस। आज हम इसका एग्जाम्पल नंबर उन्नीस करने वाले हैं। यहाँ पर एग्जाम्पल उन्नीस बहुत मज़ेदार सवाल है और बहुत ही आसान सवाल है। आप लोग देखोगे तो आप लोग को करने में यहाँ पर बहुत मज़ा आने वाला है, बहुत मज़ा आने वाला है। तो यहाँ पर आप लोग देखिए, आपका एग्जाम्पल उन्नीस बोल रहा है, एक नाव दस घंटे में धारा के प्रतिकूल तीस किलोमीटर। एक नाव है, एक नाव है, नाव का मतलब होता है, नाव का मतलब होता है बोट। नाव का मतलब क्या होता है? नाव का मतलब होता है बोट। क्या होता है? बोट होता है। नाव का मतलब क्या होता है? बोट। अब धारा के अनुकूल क्या होता है और धारा के प्रतिकूल क्या होता है? मान लीजिए एक नदी है, नदी इस ओर बह रही है। नदी कहाँ बह रही है? नदी का पानी इधर साइड बह रहा है, नदी का पानी इधर साइड बह रहा है। नदी का पानी कैसे बह रहा है? नदी का पानी इस तरफ बह रहा है। और अगर नदी का पानी इधर बह रहा है और अपनी नाव इधर साइड चल रही है, नदी का पानी अगर इधर बह रहा है और अपनी नाव अगर ऐसी चलेगी तो अपनी नाव को बहुत ज़्यादा ताकत लगानी पड़ेगी। तो नदी का पानी अगर इधर बह रहा है और अपन उसके प्रतिकूल जा रहे हैं तो इसको बोलते हैं धारा के प्रतिकूल चाल। इसको हम क्या बोलेंगे? धारा के प्रतिकूल चाल। अगर नदी का पानी इधर साइड बह रहा है और हम इधर साइड जा रहे हैं तो इसको हम बोलेंगे धारा के प्रतिकूल चाल। इसको हम क्या बोलेंगे बच्चों? क्या बोलेंगे? धारा के प्रतिकूल चाल, क्योंकि पानी इधर बह रहा है और हम इधर जा रहे हैं, इसको बोलेंगे धारा के प्रतिकूल चाल। और अगर नदी का पानी भी इधर साइड बह रहा है और हमारी नाव भी इधर ही साइड जा रही है तो हमारी नाव को और धक्का लगेगा तो हमारी नाव और भक से आगे हो जाएगी, है ना, हमारी नाव की स्पीड बढ़ जाएगी। अगर पानी भी इधर बह रहा है और हमारी नाव भी इधर ही साइड चल रही है तो उसको हम बोलेंगे धारा के अनुकूल चाल, धारा के अनुकूल चाल। उसको हम क्या बोलेंगे? धारा के अनुकूल चाल, है ना। अब देखिए, है ना, नाव दस घंटे में धारा के प्रतिकूल, मतलब पानी इधर बह रहा है और अपन इधर जा रहा है, दस तीस किलोमीटर, मतलब धारा के प्रतिकूल पानी इधर बह रहा है और अपन इधर जा रहे हैं, धारा के प्रतिकूल तीस किलोमीटर चले अपन लोग, है ना। और धारा के अनुकूल चौवालीस किलोमीटर, और धारा के अनुकूल जब अपन वहां से वापस लौट करके आए तो पानी भी इधर बह रहा है और अपन भी इधर ही आ रहे हैं, तो अपन कितने किलोमीटर चले? चौवालीस किलोमीटर। तीस किलोमीटर धारा के प्रतिकूल और चौवालीस किलोमीटर धारा के अनुकूल चले अपन। कितने समय में चले अपन? इतनी यात्रा अपन ने दस घंटों में तय कर लिए। और तेरह घंटे में चालीस किलोमीटर धारा के प्रतिकूल, कितने घंटे में? तेरह घंटे में, तेरह घंटे में चालीस किलोमीटर धारा के प्रतिकूल, तेरह घंटे में चालीस किलोमीटर धारा के प्रतिकूल।
40 किलोमीटर, अब 13 घंटे में धारा के प्रतिकूल मतलब पानी इधर बह रहा है और धारा के प्रतिकूल अपन 40 किलोमीटर गए, है ना, और अनुकूल गए अपन 55 किलोमीटर, मतलब पानी इधर बह रहा है और अपन भी इधर ही जा रहे हैं, तो 55 किलोमीटर अपन धारा के अनुकूल गए और 13 किलोमीटर अपन धारा के प्रतिकूल गए। कितने समय में गए अपन ये? 13 घंटे में गए। कितने घंटे में गए? 13 घंटे में गए। तो सवाल यहाँ पर यह कह रहा है कि धारा की चाल, अब यहाँ पर आपको धारा की चाल और नाव की स्थिर पानी में चाल ज्ञात करो। तो अब ये बताओ कि पानी की स्पीड कितनी है, पानी कितनी स्पीड से बह रहा है, धारा कितनी स्पीड से बह रही है, और नाव जो हमारी नाव है, नाव की हमारी स्पीड कितनी है, नाव की हमारी चाल कितनी है, नाव की चाल कितनी है, नाव की चाल कितनी है, नाव हमारे जो बोट है जिसमें हम बैठ करके जा रहे हैं उसकी स्पीड कितनी है, नाव की चाल कितनी है। तो गणित में जो ज्ञात करना होता है हम उसी को मान करके चलते हैं। तो यहाँ पर हम मान लेंगे माना धारा की चाल x kilometre प्रति घंटा है, धारा की चाल कितनी है, है ना। यहाँ पर हम मान, नाव की चाल भी ज्ञात करना, धारा की चाल भी ज्ञात करना। यहाँ पर हम मान लेंगे माना स्थिर पानी में, स्थिर जल में नाव की चाल, स्थिर जल का मतलब होता है जब पानी अगर नहीं बहेगा तब नाव की चाल, है ना, जब पानी नहीं बह रहा है तब नाव की चाल, स्थिर जल में नाव की चाल, स्थिर पानी में नाव की चाल को हम एक्स मान लेंगे, और जो पानी बह रहा है, बहते हुए जल की चाल, धारा की चाल को यहाँ पर हम क्या मान लेंगे, बाय मान लेंगे। तो यहाँ पर हम डालेंगे हल, यहाँ पर हम क्या डालेंगे, यहाँ पर हम डालेंगे हल, और हल डालकर यहाँ पर हम लिखेंगे माना, माना स्थिर जल में, माना स्थिर जल में, माना स्थिर जल में नाव की चाल, माना स्थिर जल में नाव की चाल, स्थिर जल में मतलब रुके हुए पानी में, ठहरे हुए पानी में नाव की चाल एक्स किलोमीटर प्रति घंटा है। नाव की चाल कितनी मान ली अपन ने, हमने ये मान ली कि रुके हुए पानी में, थमे हुए पानी में, स्थिर जल में जो नाव की जो चाल है, नाव की चाल एक्स किलोमीटर प्रति घंटा है, तथा धारा की चाल, तथा किसकी चाल, तथा धारा की चाल, तथा धारा की चाल, तथा धारा की चाल वाई किलोमीटर प्रति घंटा है। हमने यहाँ पर ये मान लिया, माना स्थिर जल में, रुके हुए पानी में नाव की जो चाल है, नाव की चाल एक्स किलोमीटर प्रति घंटा है, और धारा की चाल, धारा मतलब पानी की जो चाल है, पानी की स्पीड कितनी है, बाई किलोमीटर प्रति घंटा। पानी कितनी रफ्तार से बह रहा है, बाई किलोमीटर की रफ्तार से बह रहा है, है ना। अब, अब मान लीजिए मेरी, मैं नाव पर बैठा हूं, नाव चल रही है, क्या चल रही है, नाव चल रही है, मैं नाव पर बैठा हूं और मेरी नाव की स्पीड है 20 की, मेरी नाव की स्पीड कितने की है, 20, मैं 20 की स्पीड से नाव चला रहा हूं।
और पानी जो बह रहा है, बहते हुए पानी की जो स्पीड है वो है पांच किलोमीटर। पानी कितने की स्पीड से बह रहा है? पांच की स्पीड से बह रहा है। अब अगर पानी भी इधर ही साइड बह रहा है और मैं भी अगर इधर ही साइड नाव चला रहा हूं तो मेरी नाव बहुत तेजी से आगे बढ़ेगी। क्यों बढ़ेगी? क्योंकि मेरी स्पीड तो रहेगी लेकिन साथ में पानी भी मुझे पीछे से धक्का मारेगा। जब पानी मुझे पीछे से धक्का मारेगा तो मेरी स्पीड बढ़ जाएगी। मतलब धारा के अनुकूल जाने पर मेरी स्पीड 20 की पहले की थी और 5 की स्पीड पानी की, दोनों स्पीड को हम जोड़ देंगे तो 20 और 5 हो जाएगी 25 की स्पीड। उसी प्रकार अगर अभी नाव की चाल है x kilometre और पानी की चाल है y kilometre, तो हम धारा के अनुकूल जाएंगे तो दोनों चाल जुड़ जाएगी, x plus Y kilometre प्रति घंटा हो जाएगी। तो यहां पर हम लिखेंगे धारा के अनुकूल नाव की चाल। यहां पर हम लिखेंगे तब धारा के अनुकूल, धारा के अनुकूल, धारा के अनुकूल नाव की चाल, धारा के अनुकूल नाव की चाल बराबर। अब धारा के अनुकूल मतलब पानी भी इधर ही साइड बह रहा है और नाव भी इधर ही आ रही है, तो हमारी स्पीड हो गई एक्स किलोमीटर प्रति घंटा और पानी की स्पीड हो गई बाई किलोमीटर प्रति घंटा, और दोनों को यहाँ पर हम जोड़ देंगे तो एक्स प्लस वाई किलोमीटर प्रति घंटा। ये जो चाल है किसकी जाएगी? धारा के अनुकूल जाने पर, मतलब हम पानी भी इधर बह रहा है और हमारी नाव भी इधर ही चल रही है, तो उसको हम बोलेंगे धारा के अनुकूल चाल हमारी जाएगी यहाँ पर एक्स प्लस वाई किलोमीटर प्रति घंटा। अब हम निकाल लेंगे धारा के प्रतिकूल चाल, मतलब कि पानी तो इधर साइड बह रहा है लेकिन हम इसके उल्टा जा रहे हैं, पानी इधर साइड बह रहा है और हम नाव को इस तरफ चला रहे हैं, तो उसको हम बोलेंगे धारा के प्रतिकूल। अब मान चलो मेरी नाव की स्पीड है 20 किलोमीटर में और पानी की स्पीड है 5 किलोमीटर, तो मेरी स्पीड कम हो जाएगी। कितनी कम हो जाएगी? 20 में से 5 गए, 15 किलोमीटर की स्पीड बचेगी। मतलब कि ए, मतलब कि नाव की चाल अगर एक्स किलोमीटर है और धारा की चाल अगर बाई किलोमीटर है तो एक्स में से यहाँ पर हम बाय को घटा देंगे तो आपकी धारा के प्रतिकूल चाल निकल जाएगी। तथा धारा के प्रतिकूल चाल, तथा धारा के प्रतिकूल, तथा धारा के प्रतिकूल नाव की चाल, धारा के प्रतिकूल नाव की चाल। नाव की जो स्पीड है, नाव की जो स्पीड है वो कितनी होगी यहाँ पर आपकी एक्स हो गई। अब नाव इधर साइड जा रही है और धारा की स्पीड कितनी है, बाय है, तो एक्स माइनस वाई किलोमीटर प्रति घंटा। ये हो जाएगी धारा के प्रतिकूल नाव की चाल, धारा के प्रतिकूल नाव की चाल, धारा के प्रतिकूल नाव की चाल हो जाएगी यहाँ पर एक्स माइनस वाई किलोमीटर प्रति घंटा, एक्स माइनस वाई किलोमीटर प्रति घंटा। ये हो गई धारा के प्रतिकूल नाव की चाल, एक्स माइनस वाई किलोमीटर प्रति घंटा, धारा के प्रतिकूल नाव की चाल। अब एक सूत्र होता है, एक क्या होता है यहाँ पर आपका सूत्र होता है। सूत्र यहाँ पर आपका होता है समय, समय बराबर होता है आपका दूरी बटे चाल। समय बराबर क्या होता है? दूरी बटे चाल। ये पूरे सूत्र ही है। धारा के अनुकूल नाव की चाल एक्स प्लस वाई होती है, सूत्र याद रख लेना। और धारा के प्रतिकूल नाव की चाल एक्स माइनस वाई होती है, सूत्र भी याद रख लेना, है ना। अब समय बराबर होता है दूरी बटे चाल। समय बराबर क्या होता है? दूरी बटे चाल। अब देखो, धारा के प्रतिकूल 30 किलोमीटर जा रही है, धारा के प्रतिकूल कितनी जा रही है? 30 किलोमीटर। धारा के प्रतिकूल 30 किलोमीटर जा रही है ना। तो यहां पर हम मान लेंगे, माना धारा के प्रतिकूल 30 किलोमीटर जाने में लगा समय टी टी वन है। क्या मान लेंगे हम? हम मान लेंगे धारा के प्रतिकूल जाने में लगा समय टी वन है। यहां पर हम लिखेंगे, देखो धारा के प्रतिकूल 30 किलोमीटर अपन चल रहे हैं ना, मतलब पानी इधर बह रहा है और अपन धारा के प्रतिकूल कितने किलोमीटर जा रहे हैं? 30 किलोमीटर जा रहे हैं। तो यहां पर हम लिखेंगे धारा के प्रतिकूल, धारा के प्रतिकूल 30 किलोमीटर, धारा के प्रतिकूल 30 किलोमीटर जाने में, धारा के प्रतिकूल 30 किलोमीटर जाने में लगा समय, धारा के प्रतिकूल 30 किलोमीटर जाने में लगा समय टी वन बराबर, टी वन बराबर धारा के प्रतिकूल 30 किलोमीटर जाने में लगा समय, समय बराबर होता है दूरी बटे चाल। दूरी कितनी, कितने किलोमीटर जा रहे हैं अपन? दूरी है 30 किलोमीटर, तो दूरी का मान रख दिया मैंने 30 किलोमीटर बटे चाल, चाल प्रतिकूल चाल कितनी है? धारा के प्रतिकूल चाल, तो देखो धारा के प्रतिकूल नाव की चाल है एक्स माइनस वाई, तो दूरी रख दी तीस और चाल रख देंगे यहाँ पर हम एक्स माइनस वाई, क्योंकि प्रतिकूल चाल है एक्स माइनस वाई और यहाँ पर प्रतिकूल चाल ही निकालना है, तो प्रतिकूल चाल हो जाएगी यहाँ पर आपकी एक्स माइनस वाई। ये धारा के प्रतिकूल 30 किलोमीटर जाने में लगा समय हो गया आपका तीस बटे एक्स माइनस वाई। ये धारा के प्रतिकूल है ना जाने में लगा समय। अब यहाँ पर आपका धारा के अनुकूल 44 किलोमीटर जाती जाती है। अब धारा के अनुकूल कितनी जा रही है? 44 किलोमीटर। तो यहाँ पर हम मान लेंगे तथा धारा के अनुकूल, धारा के अनुकूल 44 किलोमीटर जाने में लगा समय, तथा धारा के अनुकूल, धारा के अनुकूल, धारा के अनुकूल 44 किलोमीटर, 44 किलोमीटर जाने में लगा समय, तथा धारा के अनुकूल 44 किलोमीटर जाने में लगा समय टी टू, टी टू को मान निकाल लेंगे। धारा के अनुकूल मतलब पानी भी इधर बह रहा है और आपकी नाव भी इधर ही साइड चल रही है, तो इसको हम बोल लेंगे धारा के अनुकूल। धारा के अनुकूल 44 किलोमीटर जाने में लगा समय टी टू बराबर धारा के अनुकूल 44 किलोमीटर जाने में लगा समय। समय बराबर क्या होता है? समय बराबर होता है दूरी बटे चाल। दूरी कितनी है? दूरी यहाँ पर आपकी 44 किलोमीटर है, तो कितनी दूर जा रहे हैं यहाँ पर हम? 44 किलोमीटर जा रहे हैं बटे, और यहाँ पर धारा के अनुकूल चल रहा है, तो धारा के अनुकूल नाव की चाल क्या है? धारा के अनुकूल नाव की चाल है एक्स प्लस वाई, तो धारा के अनुकूल नाव की चाल एक्स प्लस वाई है, तो धारा के अनुकूल नाव की चाल हो जाएगी यहाँ पर एक्स प्लस वाई। ये जो चाल हो गई यहाँ पर आपकी धारा के अनुकूल नाव की चाल हो गई है ना, ठीक है ना, क्या हो गया यहाँ पर आपकी एक्स प्लस वाई हो गई। अब देखिए अब इतना आप कॉपी में नोट कर लीजिए। अब इसके आगे यहाँ पर हम करेंगे ना, अब इसके आगे देखिए, है ना, इसको मिटा देता हूँ मैं, इतना कॉपी में नोट कर लो पहले, उसके बाद फिर आगे समझना। अब यहाँ पर एक चीज़ और देखिए, एक नाव 10 घंटे में धारा के प्रतिकूल 30 किलोमीटर और 44 किलोमीटर जा रही है, मतलब समय कितना है आपका 10 घंटे प्रश्न अनुसार। अब देखिए प्रश्न अनुसार, प्रश्नानुसार धारा के अनुकूल अब 10 घंटे में वो क्या जा रही है, 30 किलोमीटर धारा के अनु प्रतिकूल जा रही है और है ना, और 44 किलोमीटर धारा के अनुकूल जा रही है। मतलब देखो धारा के प्रतिकूल जाने में लगा समय हो गया यहां पर आपका टी वन, धारा के प्रतिकूल वो 30 किलोमीटर जाने में लगा समय होगा टी वन, और धारा के अनुकूल 44 किलोमीटर जाने में लगा होगा यहां पर समय आपका टी टू। और दोनों यात्रा उसने टोटल कुल मिला के कितने समय में तय करी, उसने करी यहां पर 10 घंटे में तय। तो देखो धारा के प्रतिकूल 30 किलोमीटर जाने में लगा समय टी वन हो गया और धारा के अनुकूल 44 किलोमीटर जा रही है, कुल कितने घंटे में जा रही है, 10 घंटे में। तो इन दोनों का योग कितना हो जाएगा यहाँ पर आपका 10 घंटे हो जाएगा। यहाँ आपका सवाल से बनेगा, धारा के प्रतिकूल 30 किलोमीटर गई और धारा के अनुकूल 44 किलोमीटर गई और दोनों का योग निकाल लेंगे, यहाँ पर जाएगा आपका 10, है ना। कितने घंटे में जा रही, 10 घंटे में जा रही है। अब मान रख देंगे, टी वन का मान कितना है, टी वन का मान है तीस बटे एक्स माइनस वाई, तो टी वन का मान रख देंगे यहाँ पर हम तीस बटे एक्स माइनस वाई, धन का हो गया धन। और टी टू का मान कितना है बच्चों, टी टू का मान है चौवालीस बटे एक्स प्लस वाई, तो टी टू का मान रख देंगे यहाँ पर हम क्या, चौवालीस बटे एक्स प्लस वाई बराबर का बराबर, और दस का हो गया यहाँ पर आपका, दस का हो गया यहाँ पर आपको दस। इसको हम समीकरण एक नाम देंगे, इसको हमने समीकरण एक नाम दे दिए। अब इसी प्रकार ये आपकी पहली कंडीशन हो गई है ना, जो हो गई यहां पर आपकी पहली कंडीशन। अब दूसरी कंडीशन देखिए, दूसरी कंडीशन में क्या बोल रहा है, तेरह घंटे में वह चौवालीस किलोमीटर धारा के प्रतिकूल और पचपन किलोमीटर धारा के अनुकूल जाती है। तो उसके यहां पर मैं लिख लेता हूं, दूसरी स्थिति में, दूसरी स्थिति में, दूसरी स्थिति में तेरह घंटे में वह चालीस किलोमीटर धारा के प्रतिकूल, तेरह घंटे में, तेरह घंटे में वह चालीस किलोमीटर धारा के प्रतिकूल, तेरह घंटे में वह, तेरह घंटे में वह चालीस किलोमीटर धारा के प्रतिकूल, चालीस किलोमीटर धारा के प्रतिकूल एवं पचपन किलोमीटर धारा के अनुकूल जाती है। और पचपन किलोमीटर है ना, यहां पर हम लिख लेंगे एवं पचपन किलोमीटर धारा के अनुकूल जाती, पचपन किलोमीटर धारा के अनुकूल जाती है, अनुकूल जाती है, है ना। तेरह घंटे में, कितने घंटे में? तेरह घंटे में चालीस किलोमीटर धारा के प्रतिकूल। तो चालीस किलोमीटर धारा के प्रतिकूल जाने में लगा समय बराबर कितना होगा? समय बराबर होता है दूरी बटे चाल। कितनी दूर जा रहे हैं, समय बराबर क्या होता है? देखो यहाँ पर समझाने के लिख देता हूँ, यहाँ पर समय बराबर होता है दूरी बटे चाल। तो समय निकालूंगा, समय, समय निकाल रहा हूं मैं, कितना समय? चालीस किलोमीटर धारा के प्रतिकूल जाने में लगा समय। समय बराबर होता है दूरी बटे चाल। कितनी दूर जा रहे हैं? चालीस किलोमीटर जा रहा है, तो दूरी कितनी हो जाएगी यहाँ पर आपकी? दूरी हो जाएगी यहाँ पर आपकी चालीस, चालीस किलोमीटर जा रहा है, बटे का हो जाएगा यहाँ पर आपका बटे। और चाल, चाल, चाल कौन सी? धारा के प्रतिकूल, मतलब पानी इधर बह रहा है और अपन इधर जा रहा है, तो धारा के प्रतिकूल चाल कितनी होती है? धारा के प्रतिकूल चाल होती है x minus y, x minus y. ये आपका डायरेक्ट जम गया। यहाँ पर तीस बटे एक्स माइनस वाई आया था, वैसे यहाँ पर जिस समय निकल गया चालीस किलोमीटर धारा के प्रतिकूल जाने में लगा समय, समय बराबर दूरी बटे चाल, दूरी हो गई चालीस किलोमीटर और चाल हो गई एक्स माइनस वाई। इसी प्रकार एवं पचपन किलोमीटर धारा के अनुकूल जाती है, पचपन किलोमीटर, तो दूरी कितनी हो गई यहाँ पर आपकी? दूरी हो गई यहाँ पर आपकी पचपन किलोमीटर बटे दूरी हो गई यहाँ पर कितनी? पचपन किलोमीटर बटे चाल, चाल कौन सी वाली? पचपन किलोमीटर धारा के अनुकूल जा रही है। अनुकूल का मतलब होता है पानी इधर बह रहा है तो नाव भी इधर आ रही है, तो धारा के अनुकूल चाल कितनी है? पचपन किलोमीटर। अनुकूल, अनुकूल में अनुकूल चाल क्या होती है? अनुकूल चाल होती है यहाँ पर आपकी एक्स प्लस वाई, अनुकूल चाल होती है एक्स प्लस वाई, अनुकूल चाल होती है आपकी एक्स प्लस वाई। तो ये जो समय है चालीस किलोमीटर धारा के प्रतिकूल जाने में लगा समय है, और ये जो समय है धारा के अनुकूल जाने में लगा समय, समय बराबर दूरी बटे चाल। और टोटल कितना समय लगा, इन दोनों को हम जोड़ देंगे तो टोटल लगा यहाँ पर आपको समय कितना लगा? तेरह घंटे लगा। कितना समय लगा यहाँ पर आपको? तेरह घंटे। यहाँ पर मैंने इसको डायरेक्ट बना दिया है ना, जैसे अलग समीकरण बना था तीस किलोमीटर धारा के प्रतिकूल और चौवालीस किलोमीटर धारा के अनुकूल जाने में लगा कुल समय दस घंटे है। उसी प्रकार चौवालीस किलोमीटर धारा के प्रतिकूल जाने में लगा समय और पचपन किलोमीटर धारा के अनुकूल जाने में लगा समय, और टोटल समय कितना यहाँ पर आपका तेरह घंटे है। इसको हम समीकरण दो नाम देंगे, इसको हमने क्या नाम दे दी? समीकरण दो नाम दे दिए। अब एक समीकरण आपका बन गया तीस बटे एक्स ऋण बाय और एक समीकरण बन गया चौवालीस बटे एक्स प्लस वाई बराबर दस। और यहाँ पर देखिए ये आपके दो समीकरण बन चुके हैं। अब इन दोनों समीकरण को हम आसानी से हल कर सकते हैं और इन सब इन समीकरण को हल करना मैंने यहाँ पर आप लोग को सिखा चुका हूँ। तो देखिए अब इन समी मैंने आपको बताया था कि एक्स, अगर एक्स और वाई वाली संख्या अगर बटे में होती है तो उसको मान करके हल किया जाता है। तो यहाँ पर हम मान लेंगे एक, देखो एक बटे एक्स माइनस वाई, यहाँ पर हम लिखेंगे देखो माना, यहाँ पर हम क्या लिखेंगे माना एक बटे एक बटे एक्स माइनस वाई, एक बटे एक्स माइनस वाई, एक बटे एक्स माइनस वाई को यहाँ पर हम यू मान लेंगे, बराबर हमने यू मान लिया, और एक बटे एक्स प्लस वाई को हम भी मान लेंगे, तथा एक बटे एक्स प्लस वाई बराबर भी मान लेंगे। एक बटे एक्स प्लस वाई को यहाँ पर हम क्या मान लेंगे, भी मान लेंगे। मान ली यहाँ पर हमने, है ना। अब देखिए यहाँ पर हम मान रख देते हैं ना, इतना आप कॉपी में नोट कीजिए, फिर यहाँ से लिखिए, उतारते भी चलना है। तो अब मान रख रहा हूं मैं, है ना। तीस का हो गया तीस बटे में एक्स माइनस वाई, तो बटे में एक्स माइनस वाई को हमने यू माने, तो यहां पर लिख दूंगा मैं यू, धन का हो गया धन, चौवालीस का हो गया यहां पर आपका चौवालीस, और बटे में एक्स प्लस वाई, बटे में एक्स प्लस वाई को हमने यहाँ पर भी माने, इसको मान लेंगे भी। तीस का हो गया तीस बटे में एक्स माइनस वाई को यू मान लिए, धन का हो गया धन, चौवालीस का हो गया चौवालीस, बटे में एक्स प्लस वाई को हमने भी मान लिए, बराबर का हो गया बराबर, और दस का हो गया यहाँ पर आपका दस। इसको हम समीकरण तीन नाम देंगे, इसको हम क्या नाम देंगे, समीकरण तीस नाम, तीन नाम देंगे। इसको हमने समीकरण तीन नाम दे दिया। इसके बाद इसके बाद देखिए चालीस का हो गया यहाँ पर आपका चालीस, और बटे में एक्स माइनस वाई, बटे में एक्स माइनस वाई को हमने यू माने, तो यहाँ पर हम लिख लेंगे यू, धन का हो गया धन, पचपन का हो गया यहाँ पर आपका पचपन, और बटे में एक्स प्लस वाई, बटे में एक्स प्लस वाई को हमने भी माने, तो बटे बटे में एक्स प्लस वाई को हमने भी माने, बटे में एक्स प्लस वाई को भी माने, तो यहाँ पर लिख लेंगे हम भी, बराबर का तेरह, बराबर का यहाँ पर कितना हो गया आपका तेरह हो गया। इसको हम समीकरण चार नाम देंगे, इसको हम क्या नाम देंगे, समीकरण चार नाम देंगे। चालीस का हो गया चालीस बटे में एक्स माइनस वाई, बटे में एक्स माइनस वाई को हमने यू माने, यहाँ पर लिख लिया यू, धन का हो गया यहाँ पर आपका धन, पचपन का हो गया पचपन, और बटे में एक्स प्लस वाई, बटे में एक्स प्लस वाई को हमने भी माने, तो इसको हमने मान ली भी, बराबर तेरह का हो गया बराबर तेरह, बराबर तेरह का यहाँ पर क्या हो गया आपका बराबर तेरह हो गया। इसके बाद अब यहाँ पर ये दो दो आपके समीकरण बने हैं, इन समीकरण को आप जिस चाहे उस विधि से आप हल कर सकते हो। प्रतिस्थापन से चाहो तो आप प्रतिस्थापन से भी हल कर सकते हो, विलोपन से चाहो आप विलोपन से हल कर सकते हो। आपको जिस विधि से हल करना है आप उस विधि से इन दोनों समीकरण को हल कर सकते हो। तो आप बताइए किस विधि से मैं हल करूँ, कमेंट करके बताइए, जल्दी कमेंट कीजिए किस विधि से हल करूँ मैं इसको। चलिए मैं इसको वज्र गुणन विधि से हल करता हूँ। कौन सी विधि से? वज्र गुणन विधि से। तो तीस यू का हो जाएगा यहाँ पर आपको तीस यू, धन चौवालीस भी का हो जाएगा यहाँ पर आपको चौवालीस भी, बराबर किस तरफ दस धन का है, इसको इस तरफ लाएंगे तो दस हो जाएगा आपका ऋण का, बराबर यहाँ पर बचेगा जीरो। वज्र गुणन विधि का नियम होता है कि पूरी की पूरी संख्या आपको इस तरफ लेकर के आना पड़ेगा। चालीस यू का हो गया यहाँ पर आपका चालीस यू, धन पचपन भी का हो गया यहाँ पर आपका पचपन भी, बराबर किस तरफ तेरह धन का, उसको इस तरफ लाएंगे तो तेरह हो गया आपका ऋण का, और यहाँ पर आपका सिर्फ कितना बचेगा, जीरो बचेगा। अब इसको हम कर लेंगे वज्र गुणन विधि से हल, है ना, वज्र वज्र गुणन विधि से, वज्र गुणन विधि से हल करने पर, हल करने पर, कौन सी विधि से? वज्र गुणन विधि से हल करने पर। यहाँ पर यू यू है तो यहाँ पर हम यू का मान निकाल लेंगे, ये लगा दिया मैंने बटा। यहाँ भी भी है तो यहाँ पर हम भी का मान बराबर भी का मान निकाल लेंगे, यहाँ लगा देंगे बटा। और यहाँ पर संख्या संख्या है तो बराबर यहाँ पर लिखेंगे हम एक और यहाँ पर लगा देंगे हम बटा। अब यहाँ पर यू यू है तो मैं यू का मान निकाल रहा हूँ, तो यू का मान निकालने के लिए यू वाले को छुपा देंगे। यहाँ पर भी यू, यहाँ पर भी यू, यू यू है तो यू का मान निकालने के लिए यू वाले को छुपा देंगे। इसका गुणा इसके साथ और इसका गुणा इसके साथ, यहाँ पर चौवालीस चौवालीस से गुणा हो जाएगा यहाँ पर ऋण के तेरह से, इसका इससे कर देंगे, फिर माइनस इसका इससे कर देंगे, ठीक। तो इसका इससे यहाँ पर चौवालीस गुणा ऋण का तेरह, यहाँ पर हम कर देंगे चौवालीस गुणा ऋण का तेरह, फिर बीच में लगा देंगे सूत्र का माइनस, इसका गुणा इससे कर दी, फिर बीच में लगा देंगे सूत्र का माइनस, फिर इसका गुणा इससे, यहाँ पर ऋण दस गुणा पचपन, यहाँ पर है ऋण दस गुणा पचपन। इसके बाद अब यहाँ पर लिखा है भी, यहाँ पर लिखा है भी, तो हम भी वाले का मान निकालेंगे। यहाँ पर लिखा है भी, अब हम किसका मान निकालेंगे? भी वाले का मान निकाल लेंगे। भी वाले का, बीच वाले का मान निकालने के लिए इसका मल्टीप्लाई इससे करेंगे और इसका इससे करेंगे। यहाँ पर ऋण दस, ऋण दस का गुणा हो जाएगा चालीस से, ऋण दस का गुणा हो जाएगा यहाँ पर आपका चालीस से, ऋण दस का गुणा हो जाएगा चालीस से, फिर लगा देंगे यहाँ पर हम माइनस, इसका इससे कर देंगे, अब इसका इससे कर देंगे। यहाँ पर तीस, तीस का गुणा हो जाएगा ऋण तेरह से, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका तीस का गुणा हो जाएगा ऋण के तेरह से। अब यहाँ पर लिखा है एक, एक मतलब यहाँ पर लिखी संख्या, संख्या मतलब एक, तो एक का मान निकालने के लिए इसका गुणा इससे कर देंगे, माइनस इसका गुणा इससे कर देंगे, तीस का गुणा पचपन से कर देंगे, माइनस चौवालीस का गुणा चालीस से कर देंगे, तीस गुणा पचपन माइनस चौवालीस गुणा चालीस, यहाँ पर कर देंगे हम तीस गुणा पचपन, तीस गुणा पचपन माइनस चौवालीस गुणा चालीस, माइनस चौवालीस गुणा हो जाएगा यहाँ पर आपका चालीस। अब आगे हल करते हैं, एक्स यू का हो गया यहाँ पर आपका यू बटे माइनस का माइनस चौवालीस और तेरह गुणा करो, तेरह चौ तेरह कम तेरह, तेरह दो छब्बीस, तेरह दो तेरह चौ बावन, तेरह चौ बावन का दो हासिल का पाँच, और तेरह चौ बावन, बावन और पाँच कितने होते हैं? बावन और पाँच हो गए यहाँ पर आपके सत्तावन। ऋण गुणा ऋण धन, पचपन दहम पाँच सौ पचास बराबर का बराबर, वी का हो गया वी बटा ऋण का हो गया ऋण, चालीस दहम चार सौ, ऋण गुणा ऋण हो गया आपका धन, तेरह तिया तेरह कम तेरह, तेरह छब्बीस, तेरह तिया उनचालीस, तेरह तिया हो गया यहाँ पर आपका उनचालीस, और जीरो का हो गया यहाँ पर आपका जीरो, बराबर का बराबर, एक का हो गया एक बटा, अब तीन पाँच पंद्रह का पाँच हासिल का एक, तीन पाँच पंद्रह और एक सोलह और जीरो का हो गया जीरो, इन दोनों गुणा करने पर इतना आया। आपको ऐसा गुणा करते नहीं बनता, आप रफ में भी कर सकते हो, है ना। ऋण का हो गया ऋण, चार सौ सोलह का छः हासिल का एक, चार सौ सोलह और एक हो जाएगा यहाँ पर आपका सत्रह, और जीरो का हो गया यहाँ पर आपका जीरो। अब यू का हो गया यहाँ पर आपका यू बटे पाँच सौ बहत्तर माइनस और पाँच सौ पचास धन का, तो पाँच सौ बहत्तर में से पाँच सौ पचास गए, कितना बचेगा? पचास, साठ, सत्तर, बहत्तर, बाईस बचेगा। बड़ी संख्या ऋण की, चिन्ह जाएगा यहाँ पर आपका ऋण का, बराबर का हो गया बराबर, भी का हो गया यहाँ पर आपका भी, चार सौ ऋण का तीन सौ नब्बे धन का, चार सौ में से तीन सौ नब्बे का यहाँ पर बचे दस, चार सौ बढ़ा है, बड़ी संख्या के सामने ऋण लगा, यहाँ पर लग जाएगा आपका ऋण, बराबर का हो गया बराबर, एक का हो गया एक बटा सत्रह सौ साठ में से सोलह सौ पचास घटाओ, कितना बचेगा? सत्रह सौ साठ में से जीरो में जीरो गया जीरो, छः में से पाँच गया एक, सात में से छः गया एक, एक में से एक गया जीरो। बड़ी संख्या सत्रह है, ये ऋण, बड़ी संख्या ऋण की यहाँ पर चिन्ह जाएगा यहाँ पर आपका ऋण का, चिन्ह काय का जाएगा यहाँ पर आपका चिन्ह आ जाएगा यहाँ पर आपका ऋण का आ जाएगा, चिन्ह काय का जाएगा यहाँ पर आपका ऋण का आ जाएगा। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ना, अब देखिए यहाँ पर ना थोड़ा सा बचा है। अगर आप लोग अभी तक इस वीडियो पर बने हुए हैं, इसका मतलब यह कि आपको सवाल समझ में आ रहा है, इसी बात पर लाइक तो बनता है, लाइक करना पड़ेगा आपको, है ना। लाइक वही करता है जिसका दिल बड़ा होता है। आपका दिल बड़ा है तो आप लाइक भी करोगे और कमेंट भी करोगे, और बड़े दिल वाले दूसरों की भलाई भी करते हो। तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों को भी दिखाओगे ताकि उन लोग का भी भला हो सके, है ना। अब देखिए ये इसके बराबर में ही और इसके बराबर में ही है, तो एक बार हम इसके बराबर में इसको मान लेंगे और एक बार हम इसके बराबर में इसको मान लेंगे। तो u बटे माइनस बाईस बराबर हो जाएगा एक बटे ऋण का दस, u बटे माइनस बाईस बराबर हो जाएगा एक बटे ऋण का दस, यहाँ पर हो जाएगा आपका एक बटे ऋण का दस, ऋण का एक सौ दस है ना, ऋण का एक सौ दस। तथा एक बार इसके बराबर में इसको मान लेंगे, यहाँ पर मान लेंगे भी बटे ऋण का दस बराबर एक बटे ऋण एक सौ दस, तथा भी बटे भी बटे ऋण का दस बराबर भी बटे ऋण का दस बराबर एक बटे ऋण का एक सौ दस हो जाएगा एक बटे ऋण का एक सौ दस, एक बटे ऋण का एक सौ दस। अब u का हो गया u बराबर का बराबर, बराबर किस तरफ ऋण बाईस u के बटे में, पक्षांतर करेंगे तो एक के गुणे में चल जाएगा, तो ऋण बाईस एक कम हो जाएगा यहाँ पर आपका ऋण का बाईस बटे का बटे ऋण एक सौ दस हो जाएगा ऋण एक सौ दस। तथा भी का हो गया भी बराबर का बराबर, बराबर किस तरफ ऋण दस बटे में, यहाँ पर गुणा जाएगा ऋण दस एक कम हो जाएगा ऋण का दस बटे का बटे ऋण एक सौ दस को जाएगा ऋण एक सौ दस। अब देखिए u का हो गया u बराबर का बराबर, ऋण से ऋण कट गया, इसके बाद ग्यारह एक कम ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस, तो हो गया दो बटे का बटे और एक पे जीरो बचा यहाँ पर दस, तथा का तथा v का v, ऋण से ऋण कैंसिल हो गया, दस एक का काट दो, जीरो जीरो कट गया, एक बटे ग्यारह बचा बराबर, ऋण से ऋण कट गया, जीरो जीरो कट गया, एक बटे ग्यारह बचा, एक बटे ग्यारह बचा, इसको काटो, यू का हो गया यू बराबर दो एक कम दो बटे दो पंचे दस, तथा भी भी बराबर कितना बचा यहाँ पर आपका एक बटे ग्यारह। यू का मान कितना माने थे हमने यहाँ पर, यू बराबर कितना माने थे याद करो, उसके पहले मैंने करवाया था, आपकी कॉपी में लिखा होगा। यू बराबर माने थे हमने कितना, यू बराबर कितना माने थे, यू बराबर माने थे यहाँ पर हमने एक बटे, हमने माने थे ना यू बराबर कितना माने थे, हमने माने थे यू बराबर एक बटे एक्स ऋण वाई, तो यू का मान रख देंगे एक बटे एक्स ऋण वाई बराबर का बराबर एक बटे पाँच का होगा एक बटे पाँच तथा भी, भी का मान हमने कितना माने थे, भी बराबर माने थे हमने एक बटे एक्स प्लस वाई, तो भी का मान कितना हो गया एक बटे एक्स प्लस वाई बराबर का बराबर एक बटे ग्यारह का हो गया एक बटे ग्यारह। तिरक गुणा कर दो इसका इससे इसका इससे, एक्स माइनस वाई एक कम हो जाएगा यहाँ पर आपका एक्स माइनस वाई बराबर का बराबर, और पाँच एक कम हो जाएगा यहाँ पर आपका पाँच तथा यहाँ पर एक बटे एक्स प्लस वाई का हो जाएगा एक्स, एक्स प्लस वाई एक कम हो जाएगा यहाँ पर आपका एक्स प्लस वाई बराबर का बराबर ग्यारह एक कम हो जाएगा यहाँ पर आपका ग्यारह। आगे और हल होगा जो है ना, क्योंकि यहाँ पर फिर दो समीकरण आपके यहाँ पर बन करके आ गए है ना। ठीक है, देखिए अब इसको हम क्या नाम देंगे, थोड़ा सा बचा है, इसको हम नाम देंगे समीकरण ए और इसको हम नाम दे देंगे समीकरण बी। इसको हमने समीकरण ए नाम दे दिया और इसको हमने समीकरण बी नाम दे दिए। अब करना कुछ नहीं है, समीकरण ए और समीकरण बी को हम जोड़ देंगे। ढप्पू कहाँ गया, समीकरण ए और समीकरण बी को हम क्या करेंगे, जोड़ देंगे। चलो ढक्कन बाद में ढूंढ लूंगा मैं। यहां पर हम लिखेंगे समीकरण एक और समीकरण दो को जोड़ने पर, समीकरण ए, समीकरण ए और समीकरण बी को जोड़ने पर यहां पर हम लिखेंगे समीकरण ए, समीकरण ए तथा समीकरण बी, समीकरण ए तथा समीकरण बी को जोड़ने पर, को जोड़ने पर समीकरण ए क्या है आपका, समीकरण ए आपका है एक्स माइनस वाई बराबर पाँच, तो समीकरण ए का मान रख देंगे हम एक्स माइनस वाई बराबर पाँच। और समीकरण बी क्या है आपका, समीकरण बी आपका है एक्स प्लस वाई बराबर ग्यारह, समीकरण बी यहाँ पर आपका है एक्स प्लस वाई बराबर ग्यारह, दोनों को हम जोड़ देंगे। एक एक्स और एक एक्स यहाँ पर हो जाएंगे आपके दो एक्स, एक एक्स और एक एक्स हो जाएंगे यहाँ पर आपके दो एक्स, एक संख्या धन वाली एक संख्या ऋण वाली, धन वाली से ऋण वाली कैंसिल, बराबर बराबर का बराबर, ग्यारह और छः कितना जाएगा, ग्यारह और पाँच कितना हो जाएगा, ग्यारह और पाँच सोलह, एक्स का हो गया एक्स बराबर का बराबर, सोलह का हो गया सोलह, बराबर किस तरफ दो एक्स के गुणे में पक्षांतर करेंगे दो जाएगा बटे में, दो एक कम दो और दो आठ ही सोलह, एक्स बराबर आठ आ गया, एक्स बराबर कितना आ गया यहाँ पर आठ किलोमीटर प्रति घंटा। एक्स हमने क्या माने थे, एक्स हमने माने थे नाव की चाल, अतः नाव की चाल कितनी आ गई आपकी, नाव की स्थिर जल में चाल जाएगी आपकी आठ किलोमीटर प्रति घंटा। हमको बाय का मान निकालना है तो एक्स के मान को समीकरण ए में रख देंगे तो बाय का मान निकल जाएगा। यहाँ पर हम लिखेंगे एक्स का मान x का मान, x का मान कहाँ रखने पर, x का मान समीकरण ए में रखने पर, x का मान समीकरण ए में रखने पर, समीकरण ए में रखने पर। समीकरण ए क्या है आपका, समीकरण ए आपका है x माइनस वाई बराबर पाँच। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे x माइनस वाई बराबर पाँच। अब रख दो मान, x का मान कितना है आठ, x का मान रख दिया आठ, माइनस वाई का माइनस वाई बराबर पाँच का बराबर पाँच, आठ का हो गया आठ बराबर किस तरह पाँच धन का, इसको उस तरफ लाएंगे तो पाँच हो जाएगा ऋण का बराबर, बराबर किस तरफ बाय ऋण का है, इसको उस तरफ जाएंगे तो बाय हो गया धन का, आठ में से पाँच गए तीन बराबर बाय का हो गया वाई, बाय बराबर तीन आ गया, बाय बराबर आ गया तीन किलोमीटर प्रति घंटा। एक्स का मान आ गया आठ किलोमीटर प्रति घंटा और वाई का मान आ गया तीन किलोमीटर प्रति घंटा। एक्स कहते हैं यहाँ पर स्थिर जल में नाव की चाल, अतः स्थिर जल में नाव की चाल आठ किलोमीटर प्रति घंटा है तथा धारा की चाल तीन किलोमीटर प्रति घंटा है। तो यहाँ पर लिख लीजिए उत्तर, उत्तर करके यहाँ पर आप लिख लीजिए अतः स्थिर जल में, अतः स्थिर जल, अतः स्थिर जल में नाव की चाल आठ किलोमीटर प्रति घंटा है, नाव की चाल आठ किलोमीटर प्रति घंटा है तथा धारा की चाल तीन किलोमीटर प्रति घंटा है, तथा धारा की चाल कितनी है, तीन किलोमीटर प्रति घंटा है। धारा की चाल कितनी है, तीन किलोमीटर प्रति घंटा है। धारा की चाल आपकी तीन किलोमीटर प्रति घंटा है। हाँ ठीक।